दोस्तों प्यारे बच्चों नमस्ते आज हम कच्छा नौ के बिज्ञान की NCRT की किताब से क्वेस्टन नमबर 8 करने जा रहे हैं क्वेस्टन नमबर 8 लिया गया है अध्याय का नाम है परमाड यौम अडू क्वेस्टन नमबर 8 क्या कह रहा है मोल में परिवर्तित कीजिए मोल में परिवर्तित कीजिए क्वेस्टन आठ में तीन क्वेस्टन है A, B, C और ये 12 ग्राम अक्सीजन को मोल में परावर्तित करना है और 20 ग्राम जल को मोल में परावर्तित करना है और 22 ग्राम कारवन डायकसाइड को मोल में बदलना है यानि A, B, C तीनों को क्या करना मोल में हमको चेंज करना है मोल और दरबिमान के बीच क्या सम्मंद है हमने पिछले क्वेस्टन में किया था जो की इस तरह से है यह क्या है आक्सीजन गैस आक्सीजन गैस है आक्सीजन गैस का मतलब O2 O2 क्या है आड़ू है O2 आड़ू है तो O2 आड़ू है का मोल एक का मोल कितना होगा इसका मोल एक मोल होगा इसका मोल क्या होगा इसकी मात्रा क्या होगी O2 गैस की मात्रा एक मोल होगी एक मोल बराबर जो होगा आक्सिजन गैस का एक मोल या एक मोल बराबर होगा और कितना होगा इसका अड़ भार आक्सिजन का होता 16 दूनी 32 यह हमको याद रखना है चूंकि लिख सकते हैं 32 ग्राम 32 ग्राम लिखेंगे 32 ग्राम आक्सिजन अड़ू क्या कितना ओजन होता है एक मोल के बराबर होता है 32 ग्राम आक्सीजन अडू यानि आक्सीजन गैस आक्सीजन गैस क्या होता है आक्सीजन अडू होती ओटू होता है एक मोल के बराबर होता है तो इसलिए हमको क्या निकालना इसलिए क्या कर सकते हैं चूब के हमको पता है, इसलिए 1 ग भायाम का निकाल सकते है' या 12 ग्राम का शीधा निकाल सकते है'm 12 ग्राम आक्सीजन ऐसलो को आडू Rs होै की मात्रा मात्रा कि सबांतके होने क्यों सब में wow मात्रा को देखेश रखेश हो गत जाएगा चारतियां बारा चार आठें बद तीस यह मोल होगा क्या होगा मोल होगा इसको हल करेंगे आठ से तीन में भाग देंगे तो आठ का तीन में भाग देंगे तो जाएगा नहीं जीरो बढ़ेगा दसमलों बढ़ जाएगा तो 30 होगा 8, 4, 35 हो जाएगा 8, 3, 24 8, 3, 24 और 36 60 8, 60 हो जाएगा तो 8 का भाग हम 60 में देंगे तो 8, 6, 48 8, 7, 56 8, 7, 56 यह 40 हो जाएगा 8, 25, 40 तो हो जाएगा 0, 7, 7, 5 पांच मोल यह मात्रा जाएगी 0, 37, 5 मोल क्या जाएगा आक्सिजन की मात्रा इतना जाएगा एंस्वर नमबर यह हमारा यह हो गया एंस्वर हो गया ठीक इसी परकार जल के अड़ों की लिए निकालेंगे जल का अड़ों हमारा क्या होता है जल जल की मात्रा किसमे मोल में बराबर क्या होगा एक मोल होगा ये मोल का नियम है और जल का अभार हमारा कितना होता है ये आक्सिजन का 16 और ये दो 18 यहां लिखेंगे चू की 18 ग्राम जल की मात्रा बराबर एक मोल होता है ये हमको याद रखना है समझना भी है इसलिए क्या करेंगे 20 ग्राम 20 ग्राम जल की मात्रा क्या होगी एक बटे ये 18 गुड़े 20 इसको हल करेंगे इसको हल करेंगे भाग देंगे तो नव एक क्यम नव एक क्यम नव और फिर एक बचेगा एक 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 ये मोल हो जाएगा एक दसमलो एक एक मोल या हम ऐसे लिख सकते हैं दस बटे नव मोल भी लिख सकते हैं दस बटे नव मोल यह answer हमारा B का answer हो गया answer किसका हो गया B का हमारा answer हो गया answer हमारा B का हो गया अब हम इसी तरह C का निकालेंगे यह हमारा carbon dioxide है इसमें क्या है carbon dioxide CO2 की मात्रा CO2 की मात्रा किसमें mole में बराबर क्या होगा एक mole एक mole ठीक उसी तरह से अब एक कारबन का 12 आक्सीजन का 16 यह 12 और 16 दुनी 32 इसका अड़ भार निकालेंगे तो यह वो जाएगा चार और 3 एक चार 44 ग्राम हो जाएगा यह लिखेंगे 44 ग्राम कारबन ड़ाइकसाइड इसमें कोई अड़ी हो सकता कुछ भी हो सकता बराबर एक मॉल होगा चूंकि इसलिए क्या लिखेंगे 22 ग्राम कार्बन डाइकसाइड सी ओ टू की मात्रा मात्रा एक बटे एक बटे चे वालिस ये नीचे जाएगा ये बगल जाएगा एक बटे फोर्टी फोर गुडे बाइस टो बाइस दूनी चे वालिस एक बटे दो बचएगा एक बटे दो का मतलब दो पांचे दसमौल पांच मोल इसका उत्तरा जाएगा ये सी का एंस्वर हमारा एंस्वर सी का गया 0.5лом